विभाग एक पक्षीय वन वे चल रही है, विभाग को टू वे चलना चाहिए, विभाग वन वे चल रही है और इससे कोई असर नहीं पड़ता है। मुझे लगता है जो यह समझ करके किया जा रहा है लोगों को दिखाने के लिए जो कि हम शिक्षा में व्यापक सुधार करेंगे, से ये आनन फानन में निकाला गया है। किशनगंज के डीओ ने तो एक पत्र निकाल दिया और निदेशक माध्यमिक शिक्षा का पत्र निकला है, लेकिन वहाँ के डीओ ये नहीं जान रहे हैं जो कि निदेशक माध्यमिक शिक्षा हमसे भी बड़े पद पर कार्यरत है। कम से कम पच्चीसों महिला शिक्षिकाओं का फोन आया कम से कम। और इस तरह से दुर्गा पूजा को या छठ पूजा को इस तरह से ये करना आपका आपका जो निर्धारित दिन है अध्यापन का, वो आपका कहीं से कोई प्रभावित नहीं है।
वेतन कटौती की बात अक्सर हुआ करती थी, लेकिन इस बार छुट्टी की कटौती की बात बिहार से सामने आ रही है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बिहार के शिक्षकों की, जिन शिक्षकों का इस बार जो 2023 का 23 छुट्टी बचे हुए थे सितंबर से दिसंबर तक के महीने का, उसे घटा करके 11 कर दिया गया है। इन सारे मुद्दे पर बात करने के लिए हम आप पहुँचे हैं JDU के MLC Sanjiv Kumar Singh के पास और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि KK pathak का ये फरमान अब कैसा लगा सर?
नहीं, ये तो एकदम गलत है। ये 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 जो भी अधिसूचना शिक्षा विभाग के तरफ से की गई है छुट्टियों में कटौती की, ये एकदम ही गलत है और मुझे लगता है यह धार्मिक आस्था से एक मजाक किया जा रहा है। ऐसे महत्वपूर्ण पर्व जो रक्षाबंधन का पर्व है, क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या युवा, सभी मनाते हैं। भाई बहन का पर्व एक ही है, लेकिन इसको भी रद्द कर दिया गया। और दूसरी बात, जो तर्क दिया गया है छुट्टियों के संशोधित तालिका, जो अवकाश तालिका निकली है, उसमें जो तर्क दिया गया है वह तर्क भी सही नहीं है। आपको आश्चर्य होगा जो कि दो सौ तिरपन दिन का ऑलरेडी ये पढ़ाई पठन पाठन चल रहा है। अब कहीं अगर परीक्षा होती है, आयोग के द्वारा ली जाती है या कोई अन्य गैर शैक्षणिक कार्य होता है, तो उसमें इनका क्या, उसमें इनका क्या दोष है?
आपने कहा कि सबसे ऊपर सरकार है, लेकिन जिस तरह से हर दिन एक नोटिफिकेशन सामने आ रहा है, तो क्या ये सरकार की नज़र में नहीं है?
निश्चित रूप से बहुत कुछ नज़र में हम लोगों को भी देना पड़ता है। आखिर लोकतांत्रिक सिनेरियो में जो दृश्य है, परिदृश्य है, उसमें बहुत सारी बातें हम लोग भी देते हैं, पत्र के माध्यम से देते हैं, सत्र के माध्यम से देते हैं और जो आपके मीडिया के माध्यम से जाता है वो सभी तरह से जाता है। तो बहुत सारी जानकारी विभाग एक पक्षीय वन वे चल रही है, विभाग को टू वे चलना चाहिए, विभाग वन वे चल रही है और इससे कोई असर नहीं पड़ता है। मुझे लगता है जो यह समझ करके किया जा रहा है लोगों को दिखाने के लिए जो कि हम शिक्षा में व्यापक सुधार करेंगे, तो भाई जब शिक्षकों को आप अपने फरमान से असहज कर रहे हैं तो फिर कहाँ से ये आएगा, ये कैसे होगा?
आप मुख्यमंत्री से भी इस विषय पर जाकर मिलेंगे?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से पहले तो हम लोग कोशिश करेंगे जो कि मुख्य सचिव से मिलें। मुख्य सचिव चूँकि पदाधिकारी हैं, सबसे ऊपर के पदाधिकारी हैं, और इस तरह का विभेद पर्व और महत्वपूर्ण पर्व और त्यौहार के संदर्भ में किया जाना ये कहाँ तक सही है, पहले तो मुख्य सचिव को जानकारी देंगे, मुख्यमंत्री जी से भी समय लेंगे, उनको भी कहेंगे जो कि इस तरह से चला रहा था। मतलब मेरा कहना ये है, आप कहते हैं 220 दिन और 200 दिन ये पढ़ाई लिखाई का ये होना चाहिए प्राइमरी का और शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत आप कह रहे हैं। और आप जब उस कैलेंडर को देखेंगे तो यही जो 23 का कैलेंडर है, 2023 का कैलेंडर है, इसमें आप देखेंगे जो कि 60 अवकाश घोषित हैं और तिरपन फिफ्टी थ्री उसमें संडे है, तो सब मिला करके तो 113 दिन हो जाता है। तो वो कह रहे हैं 220 दिन, उससे तो अधिक पठन पाठन हो रहा है। अब उसमें उनका कहना है जो कि आपदा विपदा परीक्षाएं विधि व्यवस्था दिस दैट, तो उसके लिए आप क्यों नहीं अलग से प्रयास करते हैं? आप ज-, आपको जब इतना ही पढ़ाई से ये है, पठन पाठन से है, शिक्षा में सुधार हो, तो आप कोई भी, आप अब तो परीक्षा हॉल भी जो सरकार ने परीक्षा हॉल बनाया है, ये आश्चर्य की बात है जो कि परीक्षा हॉल में एक साथ पच्चीस हजार छात्र बैठ सकेंगे। तो परीक्षा तो सभी स्कूल में नहीं होते हैं, वो तो सिर्फ जिला मुख्यालय में होते हैं। उसके लिए भी आप अलग से व्यवस्था करें। उसके लिए शिक्षक को जो अवकाश दे है, जो उनको देखिए, ये सब नैसर्गिक अधिकारिता के तहत या उनके भावना, जो धार्मिक भावनाएं हैं उसके तहत सबको छुट्टी दी जाती है और उसमें समय-समय पर संशोधन किया जा रहा है, इवन की छुट्टी को बढ़ाया भी जा रहा है, काटा नहीं जा रहा है, बढ़ाया भी जा रहा है। लेकिन मुझे लगता है जो कि जिस तरह से ये आनन फानन में निकाला गया है, किशनगंज के डीओ ने तो एक पत्र निकाल दिया और निदेशक माध्यमिक शिक्षा का पत्र निकला है, लेकिन वहाँ के डीओ ये नहीं जान रहे हैं जो कि निदेशक माध्यमिक शिक्षा हमसे भी बड़े पद पर कार्यरत है। अगर उनका कोई पत्र निकल चुका है तो उनके पत्र को तो उनके ऊपर के प्रोटोकॉल में जो होंगे वो रद्द करेंगे या वही खुद रद्द करेंगे, लेकिन एक डीओ जो है उन वो अपनी सीमा से बाहर जाकर के वहाँ के पत्र को रद्द कर, ये तो सब लगता है जो कि कहीं कोई सही रूप से ये नहीं चल रहा है।
ये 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 पढ़ाई लिखाई जब शिक्षक ही करेंगे, शिक्षक ही ज्ञानदान देंगे, शिक्षक ही छात्रों को पढ़ाएंगे, फिर तो आपको यह तय करना पड़ेगा जो कि शिक्षक सहज हो करके कितना अधिक अपने विद्यालय के जो अध्यापन अवधि है उसमें कितने अच्छे से अध्यापन दे सकें। महिलाएं हैं, मुझे लगता है कल से लगभग हमको लगता है कम से कम पच्चीसों महिला शिक्षिकाओं का फ़ोन आया हो, कम से कम। और इस तरह से दुर्गा पूजा को या छठ पूजा को इस तरह से ये करना, आपका आपका जो निर्धारित दिन है अध्यापन का, वो आपका कहीं से कोई प्रभावित नहीं हो रहा है, कहीं से कुछ प्रभावित नहीं हो रहा। बात बच रही है जो कि वो उसको एक अंश में ला करके आप सिर्फ ये कह रहे हैं जो कि ये जो विभिन्न आयोग द्वारा ये द्वारा जो परीक्षा ली जाती है उसके चलते जो छात्र छात्राओं का पढ़ाई बाधित होता है, सब जगह तो नहीं होता है बाधित, सब जगह तो आप परीक्षा केंद्र नहीं बनाते हैं और उसके लिए आपके पास बहुत सारी वैकल्पिक व्यवस्थाएं, बहुत सारे शिक्षण संस्थान हैं, आप उच्च शिक्षा के भी शिक्षण संस्थान को ले सकते हैं।
क्या लग रहा है सर कि इस छुट्टियों में कोई बदलाव होगा या
क्यों नहीं बदला होगा? सरकार के संज्ञान में अगर जाएगा, आपने आज से लेकर के जो इस वर्ष का जो दिसंबर तक का ये है कैलेंडर, उसमें आपने बदलाव करके काट दिया और आप देखेंगे जो कि इसमें बहुत सारे दशहरा, जन्माष्टमी, अब जन्माष्टमी का पर्व भारतवर्ष में मनाया जाता है और आप जन्माष्टमी के पर्व को आप उसको कटौती कर दिए हैं। आखिर जब निर्धारित घोषित अवकाश जब किया गया तो उस समय भी तो इस पर विशद चर्चा हुई तब ना इसको किया गया, ऐसे तो नहीं किया जाता है। उस समय भी विभाग नहीं किया था और आज भी विभाग कर रही है, लेकिन गलत रूप से कर रही है,
एक पक्षीय कार्य कर रही है विभाग।
एकदम एक पक्षीय वन वे चल रही है, विभाग वन वे चल रही है।
तो आपने सुना कि JDU के MLC Sanjiv Kumar Singh ने साफ तौर पे कह दिया है कि शिक्षा विभाग वन वे चल रही है और जिस तरह से शिक्षकों के छुट्टियों में कटौती की गई है ये, और उसके अलावा भी कई ऐसे निर्देश दिए जा रहे हैं जिसको लेकर के शिक्षक असहज महसूस कर रहे हैं, सही तरीके से नहीं पढ़ा पा रहे हैं। इन सारे मुद्दे को लेकर के एक बार ये मुख्यमंत्री से मिलेंगे और बहुत जल्द पॉजिटिव रिजल्ट भी आएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे kashish news के साथ। Patna से अंकिता सिंह की रिपोर्ट।